नमस्कार दोस्तों, एडवांस ज्योतिष में आप सभी लोगों का स्वागत है। Varshaphal chart से रिलेटेड मैंने सभी टॉपिक्स को अभी तक कवर अप किया था। किस तरीके से हम Varshaphal chart कास्ट करते हैं, मुंथा कैसे हम निकालते हैं, मुंथा के कैसे रिजल्ट होते हैं। इसके बाद हमने ग्रहों की स्थिति देखी, उनका बल निकाला Varshaphal chart के अंदर। फिर हमने ईयर लॉर्ड डिसाइड किया, त्रिपता की चक्र हमने स्टडी किया। इसके बाद जो भी डिफरेंट योग बनते हैं आपका ताजिक योग Varshaphal chart के अंदर। इसके बाद हमने सैम की बात की और आज मैं इसका लास्ट वीडियो अपलोड करूंगा। इसके बाद यदि आपको किसी भी साथी को कोई भी डाउट है तो वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, तो यदि मुझे ज़रूरत पड़ी तो मैं और वीडियो लेकर आऊँगा और अदरवाइज मैं आपके डाउट्स ऐसे ही क्लियर करने की कोशिश करूँगा। तो Varshaphal chart में जो लास्ट टॉपिक बचा है वो मैं ले रहा हूँ, that is Dwi Janma year. द्विजन्म ईयर क्या होता है इसके बारे में मैं बात करूंगा। Dwi Janma year, the year of second birth. एक हमारा बर्थ चार्ट होता है, एक Varshaphal chart होता है। यदि Varshaphal chart की लग्न और बर्थ चार्ट की लग्न सेम हो जाए तो उस ईयर को द्विजन्म ईयर बोलते हैं या the year of second birth. एक तरीके से दूसरा जन्म माना जाता है। जब भी आपके Varshaphal chart की लग्न और आपके बर्थ चार्ट की लग्न, कोई भी नेटिव सपोज पाइसेस लग्न का है तो उसकी यदि Varshaphal chart की लग्न भी पाइसेस हो गई तो उस पर्टिकुलर ईयर को हम उसका द्विजन्म ईयर कहेंगे। अब द्विजन्म ईयर बहुत ही मैलिफिक माना जाता है। किसी भी नेटिव का जो आपका the year of second birth negative माना जाता है, उस पर्टिकुलर ईयर में उसके साथ अच्छे रिजल्ट नहीं आएंगे, खराब घटनाएं घटित होंगी और मैलिफिक या इनऑस्पिशियस इवेंट्स होंगे। द्विजन्म ईयर के अंदर जो दूसरी बात है कि बर्थ लग्न और द्विजन्म ईयर की लग्न सेम होती है। यदि नक्षत्र भी सेम हो तो रिजल्ट और भी ज्यादा खराब होने की पॉसिबिलिटी होती है। नक्षत्र के बाद यदि दोनों का पद भी सेम हो, सेम ही नक्षत्र में हो, तो उस पर्टिकुलर ईयर के अंदर एडवर्स रिजल्ट मिलेंगे। नेटिव बीमार रह सकता है, उसको डिसअपॉइंटमेंट रिवर्सल्स होंगे, जो भी काम कर रहा है उसके अपोजिट रिजल्ट मिलेंगे, मॉनिटरी मॉनिटरी लॉसेज होंगे, फाइनेंशियल लॉसेज होंगे और उसकी नेम और फेम का भी लॉस हो सकता है। तो द्विजन्म ईयर में जो फर्स्ट वन थिंग है, यदि डिग्री ऑफ लग्न और एनुअल चार्ट की डिग्री भी यदि सेम हो जाए तो पूरा ही साल खराब जाने वाला है। देखिए, चार पॉसिबिलिटी बन जाती है। द्विजन्म ईयर की यदि असेंडेंट तो सेम है ही दोनों की तो ईयर खराब जाएगा, मगर सेम नक्षत्र है तो भी वो ईयर खराब जाने वाला है। सेम नक्षत्र के बाद तीसरी बात सेम पद हो जाए तो और भी ज़्यादा खराब जाएगा, और यदि दोनों की डिग्री बराबर हो जाए तो बहुत ही ज़्यादा ट्रबलसम वो ईयर जाने वाला है। दूसरा, द्विजन्म ईयर के चार्ट के अंदर हम मून और जुपिटर की पोजीशन देखेंगे। मून एंड जुपिटर यदि वीक हो या सिक्स्थ और एट्थ हाउस में प्लेस्ड हो अंडर मेलिफिक इन्फ्लुएंस, पर्टिकुलरली आपको मून और जुपिटर की पोजीशन देखनी है। If they are weak और प्लेस्ड इन सिक्स्थ और eighth house under malefic influence, तो भी आपका ईयर बहुत ज्यादा खराब होने की पॉसिबिलिटी होती है। यदि मून सिक्स्थ हाउस में है, जुपिटर एट्थ हाउस में चला गया, तो वो आपको डिजीज देगा, इलनेस देगा थ्रू आउट द ईयर, और आप बीमारियों से परेशान रहेंगे। मगर ऐसा नहीं है कि द्विजन्म ईयर खराब ही होगा। यदि आपके एनुअल चार्ट के अंदर मुंथा लॉर्ड स्ट्रोंग है, मुंथा की पोजीशन अच्छी है, तो द्विजन्म ईयर के नेगेटिव इफेक्ट में थोड़ी कमी आ जाएगी। मुंथा और मुंथा लॉर्ड, ऐसे ही आपका लग्न लॉर्ड ऑफ एनुअल चार्ट भी यदि स्ट्रोंग है, लॉर्ड ऑफ ईयर भी स्ट्रोंग है, ये सारी चीजें स्ट्रोंग है। लॉर्ड ऑफ ईयर जिस पर्टिकुलर ईयर जो द्विजन्म ईयर है उस Varshaphal chart का लॉर्ड ऑफ ईयर, उसका आपका लग्न लॉर्ड और मुंथा लॉर्ड यदि स्ट्रोंग हो जाए तो वो आपके जो नेगेटिव इफेक्ट हैं वो कैंसिल आउट हो जाते हैं। फर्दर यदि द्विजन्म ईयर चार्ट के अंदर जुपिटर और मून दोनों स्ट्रोंग हो और अच्छे हाउसेज में प्लेस्ड हो, छह आठ बारह में प्लेस्ड ना हो, एडवर्स हाउसेज में प्लेस्ड ना हो, तभी भी नेटिव को खराब रिजल्ट नहीं मिलते। अब मैं इसको पूरे को समाप्त करता हूं। द्विजन्म ईयर आपका यदि वर्षफल ईयर की लग्न और आपके जन्म लग्न की जन्म ईयर की लग्न सेम हो, बर्थ चार्ट की लग्न सेम हो, तो उस ईयर को द्विजन्म ईयर बोलते हैं। इसे जनरल इनऑस्पिशियस और मैलिफिक माना जाता है। अब मैलिफिशियंस या खराबी या अशुभता बढ़ती जाएगी यदि दोनों का लग्न तो सेम है ही, यदि नक्षत्र सेम हो तो और ज्यादा अशुभ हो जाएगा, पद सेम हो तो उससे ज्यादा अशुभ हो जाएगा, और यदि दोनों की डिग्री सेम हो तो वो साल बहुत ज्यादा खराब नेटिव का जाएगा। इसके अलावा हम जनरली जुपिटर और मून की पोजीशन देखते हैं। यदि जुपिटर और मून भी खराब प्लेस्ड है और वीक है तो भी ईयर आपका बहुत ज्यादा खराब जाने वाला है। अब यदि आपका ईयर लॉर्ड द्विजन्म जो आपने चार्ट बनाया उसका लग्न लॉर्ड और मुंथा लॉर्ड यदि स्ट्रोंग है, वेल प्लेस्ड है, तो आपकी ये सारी प्रॉब्लम आपको नहीं मिलेंगी और आपका ईयर ठीक ठाक जाएगा।
जुपिटर और मून यदि स्ट्रोंग है आपके चार्ट के अंदर और अच्छे हाउसेज के अंदर प्लेस्ड है तो आपका द्विजन्म ईयर से होने वाला लॉस या अशुभ प्रभाव आपके ऊपर नहीं पड़ेगा। तो इस तरीके से हम द्विजन्म ईयर से रिलेटेड रिजल्ट को प्रेडिक्ट कर सकते हैं और हम बता सकते हैं किसी भी नेटिव को कि वो पर्टिकुलर ईयर में उसके साथ क्या समस्याएं आने वाली है या नहीं आने वाली है। I hope आपको Varshaphal सीरीज मेरी अच्छी लगी होगी। यदि आपको Varshaphal सीरीज के मेरे जितने भी वीडियोस हैं आपने सारे देखे होंगे तो आपके कंसेप्ट क्लियर हुए होंगे और आपको यदि कुछ लाभ हुआ हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने साथियों को भी बताएं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।